है लो फ्रेंड्स बहुत खूशी है मेरे को कि हम जो आपको याद होगा आजे इनका हमने फेस पूरा जला हुआ था दिखाओ जरा याद है आपको इनका हमने किया था फेस के लिए भी और हाथ के लिए भी हाथ दिखा आपका चलने लगया कि नी हाँ ये देखो इनके फिंगर्स बूँ करने लगए ये यहाँ पर थोड़ा सा कंट्रेक्चर है बीबी तो ये हम रिलीज करने की कोशिश कर रहे है और ये थोड़ी सी मेरी बात भी कम मानता है ये लड़का ना ये मेरी बात कम मानता है इस वज़ा से इसको फाइदा कम होता है और ये एक्सेसाजी करता ही नहीं है जो मैं इसको बता के भेता हूँ कि लोग डिप्रेशन का शिकार हो ज़ाते हैं ये डिप्रेशन का शिकार हो गगए इसके जीजज़ी साथ में हुए हम उन्हें वो बता հहे हैं, घर पे पड़ा ही रहता हैं, काम करता नहीं है तो मैंने इस बार बोला है कि इसको काम पे लगाओ चाहे दसे अरपर मिने के कोपर काम पे लगाओ और एक हम इनक बनवा रहे हैं प्लेन ग्लासिस से आँखे इनकी काफी अच्छी हो गई है पहले से देखो पहले आँखे बंद ही नहीं होती थी अब इनकी ये वाली आँख तो बंद हो ने लगए करके दखाओ बंद करके दखाओ यह देखो अब बंद होने लग गई है तो वो इसका एफट का हमें फाइदा मिला है और फेस का कलर आप देख रहे होगे ये बहुत मोटे मोट इसके थे कानमी और यहां पर हाइपर ट्रॉफिक्स का आरथे सारे सारे ठीक हो गई है सारे आप देखो के काफी अच्छा हो गया है इसका फेस तो दोस्तों पता क्या है काम तो हम सारी उमरी करना है उसकाम ऐसा भी है कि इस जैसे लोगों की हेल्प कर देना चाहिए और मैं यूट्यूब पे और में कुछ नाम तो नहीं पता पट मैंने बहुत से केसिस देखता हूँ बहुत से लोग देखता हूँ जो सोशल सर्विस करते हैं और उनको देखके मेरे को भी थोड़ा सा लगता है कि हमें भी करनी चाहिए तो यह केस हमने सोशल सर्विस में ही रखा ह है कि इनकी हमने हैलप करनी ही करनी है चाहे जैसे मरजी ओझाये और पिछली बार मैंने इनका हैंड का भी किया था और फेस का भी किया है Iya दो महीं हम कर रहे हैं और दवायां भी हम अपने पास से दे रहे हैं कोई फरक कि इससे पॉसिबल हो सकती है दो वी होप की इनकी जो जिस आशा के साथ ही हमारे पास जिस आशा के साथ एनको पहले कुई पासून बढ़ा के राजी नहीं था तो अब भी इनकी फेस थोड़ा सा पहले से अच्छा हो गया है और सोशली एकसेप्टेबल हो है कि इनको हम किसी जॉब में लगवा सकते हैं और ये लुधियाना में अब चल शिफ्ट हो गया है लुधियाना में तो बहुत से इंडस्टी हैं वहां पर किसी नहीं किसी इंडस्टी में इनको फिट करवा देंगे और बाइनेक्स टाइम जब हम इनका वीडियो बनाएं तो most probably इनकी जॉब लगी होगी हम मैंने इनके जीजा जी को कहा है कि इसको जॉब पे लगाओ अब घर पे नहीं बठाना है तो hope for the best और आप लोगों की सबकी दुआएं मेरे साथ हैं तो हम इनका अच्छा सा करेंगे और इन्होंने खुद रिक्वेस्ट की है आज की मेरा treatment करत हुए का वीडियो बनाओ तो हम इनका वीडियो बना देंगे और सारी treatments का जो हम करेंगे और आप देखना और आप भी blessings देना और ऐसी के साथ ही आप इस वीडियो को share and like and share इतना share कर दो कि कोई और भी inspire हो जाएं मेरे जैसे doctor भी बाकी के inspire हो जाएं और एक एक case भी हम सारे doctor क करने लग जाए ना तो कितने लोगों का भला हो जाएगा यह सोचो आप तो इसको दबा के share कर दो और हमें भी blessings भेज़ दो अच्छे अच्छे words लिख दो और thank you all for you watching for this and हमारे साथ देने के लिए धन्यवाद thank you